विश्व मानचित्र पर स्थापित हो रही अयोध्या के विकास को उत्तर प्रदेश सरकार के बजट में किए गए नए प्रावधान और गतिमान करेंगे। ये उद्गार अयोध्या के होटल व्यवसायी, चार्टर अकाउंटेंट और व्यवसायियों ने व्यक्त करते हुए प्रदेश सरकार की खुलकर प्रशंसा की और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ ही योगी आदित्यनाथ के प्रति आभार व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि अयोध्या ही नहीं, ये बजट किसान और आम जन के चेहरे पर मुस्कान लाने वाला है।
माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में माननीय वित्त मंत्री सुरेश खन्ना जी द्वारा प्रदेश का बजट पेश किया गया, जिसमें हमारी अयोध्या को विशेष तरजीह दी गई है। यहाँ पे अयोध्या को सोलर सिटी के रूप में स्थापित करने का निर्णय हुआ है, जिसके लिए एक सौ पैंसठ एकड़ में 40 मेगावाट का एक विद्युत संयंत्र लगाया जाएगा, जो कि 31 मार्च तक उसके लिए निर्धारित किया समय सीमा निर्धारित की गई है।
अयोध्या का सर्वांगीण विकास तो जब से योगी सरकार आई है तभी से वो बराबर प्रयासरत है और अयोध्या का तो आमूल परिवर्तन बिल्कुल यहाँ का हुआ ही है। हम लोग जब से यहीं पैदा हुए हैं, हम लोग तब से पिछले साल काफी सालों से देख रहे थे कोई परिवर्तन नहीं हो रहा था, लेकिन इधर दो तीन सालों के अंदर बिल्कुल आमूल परिवर्तन हो गया। हर तरफ रोड चौड़े बन गए, नए नई रेलवे स्टेशन बन गई, एयरपोर्ट नया आ गया, तमाम जगह से डायरेक्ट फ्लाइट्स यहाँ पे हो गई। हम लोगों के लिए तो समझ लीजिए यहाँ पे स्वर्ग हो गया है जो है।
उत्तर प्रदेश सरकार का बजट वो तो यूँ देखिए तो आज ही आया है, लेकिन इसके पूर्व ही अयोध्या का विकास प्रारंभ हो चुका है, जिसमें सैकड़ों करोड़ों की योजनाएँ प्रस्तावित हैं और क्रियान्वयन भी उसका काफ़ी हद तक हो चुका है। अयोध्या पहले एक बहुत छोटा सा शहर जाना जाता था, अब वो विश्व के मानचित्र पर अंकित हो चुका है।
अगले वर्षों में बहुत प्रगति दिखेगी और जैसा कि पूर्व में भी देखा गया है, एक बहुत तेजी से काम करने वाली सरकार है, उसका पूरा रूप दिखाई देगा। बजट तो पहले तो कुछ भी नहीं रहता था, दो चार साल पहले तीस हजार करोड़ का बजट पहले प्रदेश गवर्नमेंट का आया, फिर हमारे ख्याल से दस पंद्रह हजार करोड़ का बजट और आ रहा है, तो प्रगति तो दिख ही रही है और बहुत अच्छा होने वाला है।